हेलो नमस्ते इस डॉक्टर रमन एंड यू आर वाचिंग आस्टाइट चैनल क्या आपको पता है हाथ अटेक एंड स्ट्रॉक का में कारण क्या होता है में कारण होता है आर्टरीज का नेरो हो जाना जो कि प्लाग फोर्मेशन की वज़े से यानि कि फैट डिपोजिशन की व तो इसलिए आज हम बात करेंगे हाई कॉलेस्ट्रॉल के बारे में क्या होता है और हम अपनी डाइट में ऐसा क्या इंग्लिवड करें जिससे की हमारा हार्ट प्रोटेक्टीड रहे और हमारी जो आर्टरीज है वो नेरो ना हो और इसके इलावा इसकी नॉर्मल रेंज कित इसके इ tee कता है नि हमारा लिवर से परिदYU impressive इस एलबा हम भी एनिमय भी इसे लिन में लेते हैं जैसे कि जो हमा 뛰 इनिम इनिम्ल होल पोड़क्ै помощ will make cholesterol構 Lot $ प्लांट बेस्ट किसी इन पूड पोड़क्श में cholesterol नहीं होता्स प्लांट बेस्ट good food product में हिन होता है जैसे कि whole milk हो गया यानकी मलाई वाला दूद उससे बनी पनीर, दही, घी, मक्खन और दही इन सब चीजों में कॉलेस्ट्रोल होता है चिकन, फिश, एग्स, एग योक में होता है काफी और मीट इन सब चीजों में जो है मटन इन सब चीजों में जो है कॉलेस्ट्रोल होता है या वेजिटीरियन होते हैं तो फिर भी उन लोगों का कॉलेस्टरोल बढ़ा हुआ होता है तो उसका कारण होता है कि या तो उनकी हरेटरी नमबर वन और इसके इलावा जो है वो सिदेंटरी लाइफस्टाइल हो सिटिंग जॉब हो बिल्कुल भी एक्सराइज ना करते हो ओवरवेट हो या डायबटिक हो या फिर उनका बीपी बहुत हाई रहता हो और इसके इलावा जो हाईपर थायरिडिसम की पेशेंट है तो उ इसमें आता है HDL and LDL HDL जो है वो होता है high density lipoprotein और LDL होता है low density lipoprotein तो जो HDL है वो गुद कोलेस्टरोल होता है और जो LDL है वो बैड कोलेस्टरोल होता है HDL को good क्यों कहते है क्योंकि ये heart friendly होता है ये हमारे heart को protected रखता है क्योंकि ये जो है ये हमारी arteries से fat को लेके liver तक पहुँचाता है और LDL क्या करता है वो fat की deposition को और बढ़ाता जाता है अगर LDL level high होगा तो हमारी arteries में जो है उतनी ज्यादा plaque formation होगी उतना ही ज्यादा fat deposit तो हम आगे बताएंगे कि ऐसी कौन से खाने हैं जिससे की HDL जो है वो आपका level increase हो और LDL level decrease हो इससे पहले हम जान लेते हैं कि इनकी normal range कितनी होनी चाहिए जब हम lipid profile test करवाते हैं जो की heart की screening का main test है तो उसमें सबसे पहले आता है cholesterol फिर आता है HDL, LDL, triglycerides ratio अगर यह आपकी normal range में है जो की cholesterol जो है वो 200 से कम होना चाहिए 200 mg per decilator और जो diabetic है या जिनको कितनी की issues है वो अपना cholesterol level 150 से कम ही रखें triglycerides है वो जो है उसकी normal range जो है वो आप 150 से कम ही रखें और LDL आपका 100 से कम होना चाहिए normal range जो है 100 mg per decilator है LDL आपका 50 से अबव होना चाहिए normal range है 40-18 mg per decilator तो आपका 50 से अबव होनी चाहिए क्योंकि वो help करता है आपकी आर्टिस्म से blockage को remove करने में अब इसके sign and symptoms क्या होते है यूजली क्या होता है जब cholesterol level high होता है तो कोई sign and symptoms नहीं होते पता ही नहीं होता कि आपका cholesterol level high है वो तो आप blood test क्रवाते हो तो उसमें आपका निकल आता है किसी कारण से गर आप blood test क्रवाते हो पर कुछ लोग में जो हो सकता है उनको heaviness हो chest pain हो या फिर legs में पेन हो fatigue रहता हो या जैसे आपका cholesterol level high हो सकता है और इसके इलावा जो लोग बहुत जादा स्मोक करते हैं स्मोकिंग करते हैं और जेन लोगों की sedentary lifestyle है तो उन लोगों का भी cholesterol level high होने की संभावना रहती है अब हम अपने डाइट में ऐसा क्या इंक्लिउड करें सबसे पहले बात तो है यह है क्योंकि cholesterol होता ही animal food products में है अगर आपका high है तो आप बंद करते हैं आप chicken बंद करें आप मतन और egg yolk खाना बंद करते हैं मलाई वाला दूद दहीं मक्खन बंद करते हैं आप double-toned दूद का आप consume कर सकते हैं उसी से बना पनीर उसी से बना दहीं मक्खन तो नहीं बनेगा क्य आप पनीर और दहीं यूज कर सकते हो यानकि fat-free paneer and fat-free curd होमेड होना चाहिए और इसके इलावा जो है एक घंटे की exercise बहुत ज़रूरी है जो exercise से क्या होता है हमारी जो HDL level है वो increase होता है और इसके इलावा जो है आप अपनी डाइट में good fat include करें ऐसने की fat बिल्कुल बंद कर देना है good fat में आता है आपका avocado है olive oil है walnut almonds इसमें good fat होता है तो वो क्या करता है वो cholesterol की absorption को जो है वो prevent करता है वालनक में तो phytosterols होते हैं जो की even cholesterol की production को भी prevent करते हैं इसके इलावा जो है आप अपनी डाइट में include कर सकते हो chia seeds, basil seeds यह भी बहुत जादे effective है यह HDL का level increase करते हैं और LDL का level जो है वो decrease करते हैं और आप high fiber rich food ले सकते हो जैसे की fruits है fruits में citrus fruits है या फिर आप cherries, berries, grapes यह सब add कर सकते हो fiber भी help करता है यह cholesterol के साथ bind होता है और फिर यह cholesterol को कम करने में help करता है इसके इलावा कुछ fat burner spices हैं जैसे मेथी दाना में sapoline होता है जो की cholesterol की production को ही कम करता है वो liver को help करता है जिससे की cholesterol कम बने और मेथी दाना के इलावा जो है आप अपने डाइट में garlic include कर सकते हो, clove include कर सकते हो यान की long include कर सकते हो और यह सब चीजें जो है help करती है cholesterol को आपके blood में reduce करने में अगर high level है तो उसको reduce करने में help करती है तो आप मेथी दाना का पानी ले सकते हो या मेथी दाना के sprouts ले सकते हो और भी ज्यादा एफेक्टिव है और garlic है वो आप चीव कर सकते हो सुबह एक या दो garlic पर बहुत लंबे टाइम तक आपने यूज ने करना बीच में आपने gap डाल देना है थोड़ी दिन यूज करके फिर आपने उसको रोक देना है आपने ऐसा नहीं कि आप लगातार महिनों ही सुबह खाली पिट गार्ली खाय जा रहे हो या मेथी दाना प बाज्रा बहुत इफेक्टिव है आपका यूजटरोल को कम करने में क्योंकि इसमें घ्रिंजल में ब्रॉकली है यह सब पुंक्रियों में अपने डायट में आप करें जिससे कि आपका को अलेस्ते लेवल चाह थापने अवाल्यावर्य को कं तो नॉर्मल आजाए जा फिर विदिन नॉर्मल रेंच रहे ताकि आपका जो हार्ट है वो प्रोटेक्टिव रहे फिर आप अपनी डाइट में इंकल्यूट कर सकते हो डाक चॉकलेट और एक और मैं कहना चाहूंगी कि एक जो आप सबको पता होगा इसब गोल होता है जिसे ह तो इससे क्या होता है आपके ब्लड में जो है कॉलेस्टोर लेवल कम हो जाता है जिससे कि आपका आट्रीस में जो है यह डिपोजिट नहीं होता तो इस तरह से जो है अगर आप अपने डाइट का ध्यान रखेंगे चुटी-चुटी चीज़ें इंकल्यूट करेंगे तो आपका हार्ट पोटेक्टिड रहेगा जान है तो जहान है तो थेंक यू सो मच पोर वाचिंग इस वीडियो बाबाए